हलो व्यूवर्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल ग्रह सुनाली दोस्तों आज मैं आपका बताने जा रहे हूं कि किस प्रकार आपका स्मार्टपून आपके चेहरे के बढ़ते हुए मुहासों की एक बज़े हो सकता है स्मार्टपून का अधिक उपयोग आपकी सिहत पर बहुत ही गलत असर डालता है जिससे शरीर से संबंदित जैसे सिर्कदत, माईगरीन, आउंकों की कमजोरी आधी कई बिमारियां पैदा होती हैं हलांकि इस बिमारी के अलावा स्मार्टपून आजकर लोगों के चेहरे पर बढ़ते हुए मुहासों की भी वज़र बन गया है इसके बारे में हम आगे विस्तार से जानेंगे परन्तो उससे पहले यदि आपने मेरे इस ग्रह सुना ली यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नएने अपलोट्स के अपडेट्स आपको लगातार मिलते रहें और इस जानकारी के पसंद आने पर नीचे थमसब के बटन पर क्लिक करके इसे लाइक जरूर कीजीगा साथी साथ मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा और इस इन्फॉमेशन को आप अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजीए ताकि जादा से जादा लोग इसका फादा उठा सकें तो आईए जानते हैं कि किस प्रकार एक स्मार्टपोन आपके चेहरे पर होने वाले मुहासु का सबसे बड़ा कारण है अक्सर पिंपल के कई कारण होते हैं मगर स्मार्टपोन आजकल उन में से सबसब बड़ा एक कारण बन गया है जैसे कानू में स्मार्टपोन की अंधा दून इस्तमाल से उसके मोबाइल से निकलने वाले बैक्टीरिया आपके चेहरे के पोर्स में समाहित हो जाते हैं जिससे आपके चेहरे पर पिंपल होना शुरू हो जाते हैं और मोबाइल को अकसर हाथ में रखने पर उसमें धूल और पलूशन चला जाता है इसका रिजल्ट यह होता है कि जब यह हाथ हमारे चेहरे पर लगता है तो फिर वह गंदगी जमा होकर हमारे स्पोर्स में अंदर चले जाती है जिससे चेहरे में पिंपल होना शुरू हो जाते हैं मोबाइल का बहुत ज़रूर से ज़्यादा इस्तमाल करने से उसमें से आने वाली रेडियेशन एक तो हमारी आँखों को एफेक्ट करती है वहीं दूसरी और ये चेहरे पे होने वाले मुहासों के भी सबसे बड़ी वज़र बनता जा रहा है और अकसर लोग मोबाइल की स्क्रीन को साफ करते हुए ये ध्यान नहीं देते हैं और हाथ, रुमाल वो अपने कपड़ों के किनारे से ही उसे साफ करने में लगे रहते हैं परनतों लोग यह नहीं जानते कि गंदे रुमाल और हाथों से साफ हो रहा है या मोबाइल कॉल रिसीव करने के समय कानों के पास तो जाएगा ही जो आपके चेहरे को खराब कर सकता है देखा जाए तो चेहरे में मुखासों के लिए धूल, पॉलिशन, अनहल्दी बॉड़ी और मौसा में चिंजिस के कारण होते हैं मगर समय के साथ स्मार्टफोन के इस्तमाल से ये स्मार्टफोन भी चेहरे में पिमपल का एक सबसे बड़ा कारण बन गया है जो ज़्यादा तो लोग नहीं जानते हैं क्योंकि वे सबी चेहरे पर होने वाले पिमपल के लिए धूल और पॉलिशन को ही दोश देते हैं इन सब समस्याओं से बचने का एक ही उपाय है कि आप अपने स्मार्टफोन का कम से कम इस्तमाल करें और यदि इस्तमाल करें तो यदि मेरी जानकारी पसंद आई खो कि इसे लाइक जरूर कीजिएगा धन्यवाद